दोस्तों नमस्कार। भारत सरकार ने Women Reservation Bill संसद में पेश कर दिया है। आज हम इस पे चर्चा करेंगे और इसके राजनीतिक और सामाजिक पहलू पे भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि ये जो बिल पेश किया गया है इसके मुख्य प्रावधान क्या है। दोस्तों, ये 128th अमेंडमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन का। जैसे आपको पता है कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में सबके लिए बराबर का अधिकार है, <clears throat> लेकिन जब हम एक रिजर्वेशन कैटेगरी क्रिएट कर रहे हैं तो ये जरूरी है कि हम उसको संविधान में संशोधन करें। इसी मुद्दे पे आज हम डिटेल में चर्चा करेंगे। आगे बढ़ने से पहले निवेदन है कि आप इस वीडियो को शेयर करिएगा और इस चैनल को SBIRE करिएगा अगर अभी तक नहीं किया है। जो 128th अमेंडमेंट है जिसको पेश किया गया है नए संसद भवन में, और मैंने अपने पुराने प्रोग्राम में जब मैंने कहा था कि नया सत्र और नया संसद भवन कुछ तो नया होगा, और उसमें मैंने बहुत क्लियरली ये कहा था कि हिंदुस्तान में अगर हमें सबसे बड़ा कोई परिवर्तन राजनीति में देखना है तो वो है Women Reservation Bill को लेकर। लोग अलग-अलग बातें कर रहे थे। मैंने कहा कि अगर कोई भी विशेष सत्र बुलाया जाता है और उस मौके पे जब आप नया संसद भवन का उद्घाटन कर रहे हैं तो आप कोई रूटीन काम नहीं करेंगे। रूटीन काम करने के लिए आपके पास पूरा साल रहता है। आप कुछ ऐसा पाथ ब्रेकिंग करेंगे जिससे दिशा और दशा दोनों बदले, और Women Reservation Bill उसी दिशा में एक बहुत बड़ा कदम है और इसका असर बहुत दूरगामी होगा, जिसकी चर्चा मैं आपके साथ करने वाला। दोस्तों, सबसे पहले तो जो इसमें प्रावधान है वो ये है कि जितनी भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, चाहे एमएलएज हो या एमपीज हो, उसकी 1/3 सीटें विमेन्स के लिए या महिलाओं के लिए आरक्षित की जाएंगी। ये प्रावधान में बहुत क्लियरली लिखा गया है। डायरेक्ट, अगर मैं इसकी एग्जैक्ट लैंग्वेज पढ़ूं, the total number of seats to be filled by direct election to the people, house of the people shall be reserved for women, filled by direct election. इसका मतलब यह है कि एमएलए की सीटें, एमपी की सीटें और बाकी जितने भी लोकल निकाय हैं या बॉडीज हैं उनकी सीटें। अब सवाल इस बात का लेके आता है, राज्यसभा का क्या होगा। अगर आप ध्यान से इसकी लैंग्वेज पढ़ते हैं दोस्तों, राज्यसभा को इससे एक्सक्लूड किया गया है, क्योंकि राज्यसभा में डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता है। यह बात हमें समझनी होगी। दूसरा जो बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसको हमें देखना होगा कि ये बात जो कही गई है कि ये जो पूरा कानून है जो हम बात कर रहे हैं, have if published and shall cease to effect on the expiration of a period of 15 years from such commencement. अब सवाल इस बात का है कि अगर हम बात कर रहे हैं कि Women Reservation Bill की, तो क्या ये हमेशा के लिए रहेगा? ये दोस्तों 15 साल के लिए, 15 साल के लिए इसलिए है कि हर सीट पे एक ना एक बार विमेन कैंडिडेट रिप्रेजेंटेटिव हो। इससे ये होगा कि हर क्षेत्र में, हर तालुका में, हर कस्बे में, हर एमएलए सीट पे, हर पार्लियामेंट्री सीट पे एक ना एक बार विमेन कैंडिडेट को उम्मीद है कि वन थर्ड की जब हम बात कर रहे हैं तो 3 बार अगर विमेन कैंडिडेट्स इलेक्ट होती हैं तो उम्मीद ये है कि समाज एक सशक्तिकरण की दौड़ पे जाएगा और आगे बढ़ेगा। अब रही बात कि जो दिल्ली का मुद्दा है उसमें यह कहा गया है कि rotation of seats reserved for the women in the House of People, the Legislative Assembly of the state and Legislative Assembly of the NCT of Delhi shall take effect after each subsequent exercise of delimitation as the Parliament may by law determine. अब सवाल यह है कि ये जो रोटेशन से आपको सीटें देनी पड़ी, जब आप रोटेशन की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि आपको टेक्निकली हर सीट पे पांच, पंद्रह साल के अंदर एक ना एक फीमेल कैंडिडेट आपको मिलेगा। अब सवाल इस बात को लेके आता है कि प्रधानमंत्री की जो आज सीट है, अगर मैं ये कहूं कि वाराणसी, तो प्रधानमंत्री के बाद वहां पे विमेन कैंडिडेट कौन होगा? राहुल गांधी साहब की सीट पे विमेन कैंडिडेट कौन होगा? जो बड़ी सीटें हैं जहां पे लोग कई सालों से लगातार जीतते आ रहे हैं, उन सीट्स पे जब विमेन कैंडिडेट्स को नॉमिनेट करना होगा तो वो कैंडिडेट्स कौन होंगे? ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, क्योंकि अगर उन सीटों को इन नेताओं को अपने पास रखना है तो उनको अपने वहां पे वो महिला कैडर तैयार करना होगा जो उनके हिसाब से पार्टी को वहां रिप्रेजेंट कर सके, सक्सेसफुल हो सके, ताकि अगली बार ये जो मेल कैंडिडेट्स हैं वापस वहां से कंटेस्ट कर सके। ये बात समझनी होगी। दूसरा, अगर एक बार महिला कैंडिडेट वहां से जीत जाती है तो क्या उस महिला कैंडिडेट का एस्पिरेशन नहीं होगा दोबारा चुनाव लड़ने का? अब सवाल यह है कि क्या वो उसी सीट से लड़ेंगी या उनकी सीट बदली जाएगी? ये सब चीजें आने वाले दिनों में हमें बड़े इंटरेस्टिंग वे में देखने को मिलेंगी। लेकिन दोस्तों ये तो था पॉलिटिकल पक्ष। अब इसका जो स्टेट लेवल पे इंपैक्ट है उसको हम देखते हैं।
हिंदुस्तान में करीब इस समय, मैं आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को एक और जानकारी देना चाहता हूँ कि अगर हम ये देखें कि एक एमपी की सीट पे ऑन एन एवरेज कितने कैंडिडेट खड़े होते हैं। अगर हम पिछली बार चुनाव जो हुए थे अगर उसके आंकड़े को देखें तो एक सीट पे करीब 19 कैंडिडेट खड़े होते हैं ऑन एन एवरेज। इसका मतलब यह है कि अगर महिला कैंडिडेट्स खड़ी हो रही हैं किसी सीट पे, तो अगर हम ये माने कि वहां पे 10 महिला कैंडिडेट और खड़ी हो, हो सकता है कि 4-5 जो कैंडिडेट्स हों वो किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी से हों और बाकी जो 4-5 कैंडिडेट्स हों वो शायद निर्दलीय के रूप में खड़ी हो। अब आप समझिए दोस्तों कि कितना बड़ा बदलाव आने वाला है। महिलाएं मंच पे होंगी, महिलाएं भाषण देंगी और पुरुष उनके सामने उनकी रैलीज में दरियां बिछाएंगे, कुर्सियों का इंतजाम करेंगे, रैली के लिए भीड़ इकट्ठी करेंगे। क्या ये सामाजिक परिवर्तन नहीं दिख रहा है आपको? कितना इंटरेस्टिंग होगा कि मंच पे महिलाएं बैठी हैं और पुरुष सामने बैठे हैं और उनके फेवर में नारे लगा रहे हैं। क्या ये सामाजिक बदलाव नहीं? ये अपने आप में बहुत बड़ा बदलाव समाज में लाएगा। आज हमें नहीं लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे चुनाव पास आएंगे हमें इसका सही इंपैक्ट समझने को मिलेगा। अब मैं अगर बात करूं कि राज्यों में किस तरह का प्रभाव होगा, दोस्तों हिंदुस्तान में करीब 4120 एमएलए की सीटें हैं। जब हम 4120 एमएलए की सीटों की बात करते हैं तो हम बात करते हैं करीब 1375 महिला कैंडिडेट्स की। 1375 अगर महिला कैंडिडेट्स की हम बात कर रहे हैं, पूरे देश की सारी अगर असेंबलीज की हम बात करें कि 1375 महिला एमएलएज होंगी किसी भी साल में। जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो ये भी हमें समझना होगा कि हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में कम से कम वापस 10 के आसपास महिला कैंडिडेट्स खड़ी होंगी। इसका मतलब यह है कि 1375 एमएलएज, महिला एमएलएज को चुनने के लिए हमें करीब 13,750 महिला कैंडिडेट्स चुनावी जंग में दिखेंगी। 13,750 महिलाएं अगर चुनाव लड़ रही हैं तो अब आप समझिए दोस्तों कि कितना बड़ा मोबिलाइजेशन होने वाला है। और ये हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में होगा, ये हर एमएलए की सीट पे होगा। ये बात हमें समझनी होगी। इसका मतलब ये है कि अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को सत्ता में आना है, चाहे राज्य हो या केंद्र हो, उसको अपने यहाँ पे महिला कैडर को तैयार करना ही होगा ताकि वो महिलाएं चुनाव जीत सकें और जब विधानसभा या संसद में पहुंचे तो सरकार बनाने में उसमें मदद कर सकें।
अब जब आप महिला कैंडिडेट से उम्मीद करते हैं कि वो आपके सामने चुनाव लड़े और बाकी क्षेत्रों में भी महिलाओं के सामने ही उनको चुनाव लड़ना होगा, तो इस बात को लेके राज्य सरकारों के लेवल पे या राज्यों के लेवल पे पॉलिटिकल पार्टीज में होड़ होगी कि वो अपने यहाँ पे महिला कैडर को कैसे सशक्त बनाए। बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पे महिला कैंडिडेट्स को कभी सीटों में या वोट में कभी उनको टिकट नहीं दी जाती। अब सवाल ये होगा कि क्या महिला कैंडिडेट्स का जब नंबर आएगा तो ये जो पार्टियां हैं, खासकर मुस्लिम पार्टियां हैं, जहां पे अक्सर ये कहा जाता है महिलाओं को बाहर नहीं जाना है, समाज के ऐसे बहुत से तबके हैं जहां पे महिलाओं को ये कहा जाता है कि राजनीति आपके लिए सही नहीं है, वहां क्या होगा? मैं कुछ उदाहरण आपके सामने रखने वाला हूं। मैंने हर स्टेट का एनालिसिस किया है, अगर मैं आपके सामने रखूं तो अब एक एक करके अगर हम इसमें देखते हैं कि क्या महत्वपूर्ण बदलाव आने वाले हैं। सबसे पहले अगर मैं ये देखूं, जिन इंपॉर्टेंट बैकवर्ड स्टेट्स की अगर मैं बात करता हूं, पूरे मैं 30 के 30 स्टेट आपसे अलग चर्चा करूंगा, लेकिन जो महत्वपूर्ण राज्य हैं जहां पे हम चर्चा करते हैं हमेशा महिला सशक्तिकरण को लेकर, उदाहरण के लिए बिहार। बिहार में 243 सीट्स हैं। अब आपको कम से कम इक्यासी महिला कैंडिडेट्स विधानसभा में एज ए एमएलए चाहिए। इसका मतलब यह है कि लालू जी को भी अपने इक्यासी महिला एमएलएज की टिकटों का इंतजाम करना होगा। अभी तक शायद उन्होंने सिर्फ अपनी श्रीमती जी को पुश किया था क्योंकि वो सीएम कैंडिडेट भी थी राबड़ी देवी जी, लेकिन अब लालू जी को इक्यासी महिला कैंडिडेट ढूंढने होंगे अपनी पार्टी में। आपको नहीं लगता कि एक बहुत बड़ा बदलाव होगा आरजेडी में? इसी तरह से जब हम बात करते हैं यूपी की, यूपी में 403 सीटें हैं टोटल एमएलए की, 134 महिला कैंडिडेट चाहिए होंगे। अखिलेश जी को 134 महिला उम्मीदवार ढूंढने ही होंगे। इसी तरह से कांग्रेस को भी 134 ढूंढने होंगे, क्योंकि अगर वो 134 कैंडिडेट नहीं खड़े करते महिला कैंडिडेट, तो ये तो मान लीजिए कि जो अपोजिशन होगा, चाहे वो बीजेपी हो या कोई और पार्टी हो, तो आसानी से वॉक ओवर कर जाएंगे और जब वहां की सीटें वो नहीं जीत पाएंगे तो सरकार बनाने की संभावनाएं कम हो जाती है, क्योंकि ये महिला एमएलएज भी तो सरकार बनाने में उनका वोट भी काउंट होगा। इसी तरह से पंजाब 117 सीटें हैं और हम अब चाहिए होंगी हमें करीब 40, 39 सीट्स हमें महिला कैंडिडेट्स चाहिए होंगी। इसी तरह से राजस्थान की अगर हम बात करें, जहां पे अक्सर महिलाओं को पर्दे में रखने की आदत है, 200 सीटें हैं टोटल एमएलए की। अब उसमें से 67 महिला कैंडिडेट्स आपको चाहिए विधानसभा के लिए। तो दोस्तों, मैं सिर्फ इस आपको एग्जांपल दे रहा हूं। वेस्ट बंगाल की अगर हम बात करते हैं, दो सौ चौरानवे सीटें हैं, आपको 98 फीमेल कैंडिडेट चाहिए। जब 98 फीमेल कैंडिडेट्स चाहिए वेस्ट बंगाल में असेंबली चुनाव के लिए, तो क्या महिलाओं, जहां महिलाएं चुनाव लड़ेंगी, क्या वहां पे भी दंगे होंगे? क्या वहां पे भी मारकाट होगी? क्या वहां पे भी माफिया राज होगा? ये देखने की बात होगी। तो दोस्तों, बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है। अगर हम ये उम्मीद करें कि नया संसद भवन और विशेष सत्र भारत को क्या दिशा और दशा देगा, ये भारत की राजनीतिक और सामाजिक स्थिति में बहुत बड़ा आमूलचूल परिवर्तन करने वाला है। कुल मिला के हिंदुस्तान में आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि जब सामाजिक परिवर्तन होगा, राजनीतिक परिवर्तन होगा, तो जो सोशल डिबेट्स हैं, जो टीवी डिबेट्स हैं, जो ड्राइंग रूम डिस्कशंस हैं, इनमें भी बदलाव आएगा। अपने आप में एक बहुत बड़ा बदलाव हम देख रहे हैं। अब सवाल यह है कि क्या यह बदलाव हमेशा के लिए है? क्योंकि जहां तक बात है महिला रिजर्वेशन को लेके, ये पंद्रह साल के लिए कानून बनाया गया है, उसके बाद ये अपने आप समाप्त हो जाएगा। अगर हम ये बात करें कि 24 से अगर काम शुरू होता है, मान लीजिए 24 के चुनाव पहला चुनाव होगा, अगर 24 की हम बात करते हैं तो 24, उनतीस और 34, इसका मतलब 39, 2039 में जाके ये कानून जो है वो अपना असर खत्म करेगा। उसके बाद क्या हम उम्मीद कर सकते हैं आने वाले 15 सालों में महिलाएं इतनी सशक्त हो जाएंगी कि उनको रिजर्वेशन की जरूरत नहीं होगी? अगर ऐसा होता है तब वास्तव में समाज में हम सुधार मान सकते हैं, राजनीति में सुधार मान सकते हैं और देश की तरक्की को हम नाप पाएंगे। और अगर 15 साल बाद हमें इस रिजर्वेशन बिल को एक्सटेंड करने की जरूरत है तो कहने का मतलब यह होगा कि हिंदुस्तान का समाज नहीं बदला है। अब समाज बदला है या नहीं, ये तो वक्त बताएगा। कैसा आकलन लगा दोस्तों आपको? आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपको क्या लगता है कि क्या ये Women Reservation Bill भारत की राजनीतिक और सामाजिक स्थिति को बदलने में सक्षम होगा? क्या ये जो अभी तक प्राइवेट लिमिटेड रीजनल पार्टीज हैं जो परिवारवाद के भरोसे चलती रही, क्या उसमें बदलाव आएगा? क्या उनको व्यापक दृष्टि से अपने मित्रों के अलावा भी महिलाओं के ऊपर भी ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी? आप भी इसको नोट करेंगे, हम भी इस पे नजर बनाए रखेंगे। अगर आपको लगता है कि Women Reservation Bill कोई बहुत बड़ा परिवर्तन लेके आएगा और आपकी नजर में कोई और बात भी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आपका आकलन हमारे साथ शेयर करिए।
आपने वक्त निकाला, आपका धन्यवाद। आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और फिर मुलाकात होगी एक और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक वंदे मातरम।